हेलो फ्रेंड, मैं हूं निक और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में बात करेंगे लंका प्रीमियर लीग का जो एटीन्थ मैच होने वाला है Kandy Falcons versus Dambulla Sixer के बीच, इसके ड्रीम इलेवन टीम के बारे में। सो फ्रेंड, इस वीडियो में ड्रीम इलेवन टीम तो देखेंगे ही देखेंगे, साथ ही साथ पिच रिपोर्ट के बारे में भी बात करेंगे और वेदर रिपोर्ट के बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे पिच रिपोर्ट के बारे में। तो देखिए, ये मैच होने वाला कोलंबो में, और कोलंबो का अगर पिच का बात किया जाए तो देखिए अभी तक इस टूर्नामेंट में यानी कि लंका प्रीमियर लीग में अब तक टोटल सिर्फ दो ही मैच कोलंबो में खेले गए हैं, जिसमें से एक मैच बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता है और एक मैच बॉलिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता है। वही बात करते हैं एवरेज स्कोर के बारे में, तो यहाँ पे एवरेज स्कोर 198 है और जिस पिच पे भी देखिए एवरेज स्कोर 140 प्लस होता है उस पिच को बैटिंग के लिए बहुत अच्छा पिच माना जाता है। सो ये पिच देखिए बैटिंग के लिए बहुत ही अच्छा है। वही बात करते हैं बॉलिंग में, तो बॉलिंग में यहाँ पे मोस्टली फास्ट बॉलर को ज़्यादा विकेट मिलता है स्पिन बॉलर के मुकाबले। इस पिच पर अभी जो लास्ट मैच खेला गया था कैंडी फैल्कन्स वर्सेस जेके के बीच, जफना किंग के बीच, इसी टूर्नामेंट का फिफ्टींथ मैच, उस मैच में टोटल ग्यारह विकेट गिरे थे, जिसमें से आठ विकेट फास्ट बॉलर ने लिए थे और दो विकेट स्पिनर को मिला था और एक रन आउट हुआ था। सो ये आंकड़े देखकर भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस पिच पे स्पिन बॉलर के मुकाबले फास्ट बॉलर को ज़्यादा विकेट मिल रहा है। सो इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए आज का हमने ड्रीम इलेवन टीम तैयार किया हुआ है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं विकेट कीपर के बारे में। उससे पहले वेदर के बारे में थोड़ा सा बता दूं तो वेदर क्लियर रहेगा, बारिश होने का बिल्कुल भी कोई चांस नहीं है। अब बात करते हैं विकेट कीपर के बारे में, तो विकेट कीपर में यहाँ से कुशल परेरा और दिनेश चंडीमल, इन दोनों को रख लीजिएगा, दोनों ही बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे। सबसे पहले बात करते हैं कुशल परेरा के बारे में, तो कुशल परेरा बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं। अभी मतलब बात किया जाए तो अभी कुछ दिन पहले ही इन्होंने 80 रनों की बहुत अच्छी पारी खेली थी, उससे पहले इन्होंने सेंचुरी भी बनाया था। सो ये सीज़न कुशल परेरा के लिए बहुत अच्छा सीज़न जा रहा है। सो कुशल परेरा को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। इनके अलावा दिनेश चंडीमल को भी अपनी टीम में रख लीजिए, ये भी बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। अभी इन्होंने भी लास्ट थर्ड मैच में एटी रन बनाया था, उसके बाद इन्होंने थर्टी टू बनाया था, पिछले मैच में भी इन्होंने ट्वेंटी वन बनाया था। सो दिनेश चंडीमल इंपॉर्टेंट रहेंगे, इन्हें आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। सो विकेट कीपर में यही दो प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, कुशल परेरा और दिनेश चंडीमल, इन दोनों को रख लीजिएगा। आइए अब बात करते हैं यहाँ से बैटिंग के बारे में, तो बैटिंग में भी आप दो बल्लेबाजों को जरूर अपनी टीम में रखिएगा, रीजा हेनरिक और ए फ्लेचर, दोनों ही बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। बात करते हैं रीजा हेनरिक के बारे में, तो रीजा हेनरिक पिछले चार मैच में से तीन हाफ सेंचुरी बना चुके हैं, पिछले चार मैच में तीन हाफ सेंचुरी। अभी पिछले वाले मैच में भी 72 रनों की बहुत अच्छी पारी खेलकर आ रहे हैं। उससे पहले एक मैच में इन्होंने 54 रन बनाया था, उससे पहले एक मैच में इन्होंने 80 रन बनाया था। सो बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे रीजा हेनरिक को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा।
इनके अलावा फ्लेचर को रख लीजिए, फ्लेचर भी बहुत अच्छे प्लेयर है। अभी लास्ट सेकेंड मैच में ही इन्होंने 69 रन बनाया था, साथ ही साथ इन्होंने एक विकेट भी निकाला था। सो फ्लेचर इंपॉर्टेंट रहेंगे, फ्लेचर को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। आइए अब बात कर लेते हैं आज से ऑलराउंडर के बारे में। तो ऑलराउंडर में यहाँ से छः ऑलराउंडर को रखिएगा, W Hasaranga, Angelo Mathews, Mohammad Nabi, D Shanaka, C Wickramasinghe और डी हेमंता। ये छः के छः ऑलराउंडर मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। क्यों इंपॉर्टेंट रहेंगे अभी आपको पता चल जाएगा। बात करते हैं यहाँ से डब्लू हसरंगा के बारे में। तो देखिए हसरंगा बहुत ही अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। परफॉर्मेंस का भी अगर देखा जाए तो अभी पिछले ही मैच में दो विकेट लेकर आ रहे हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं हसरंगा बैटिंग भी कर लेते हैं और बहुत अच्छा बैटिंग करते हैं। सो हसरंगा को ले लीजिएगा, हसरंगा इंपॉर्टेंट रहेंगे। एंजेलो मैथ्यूज़ को रख लीजिए, एंजेलो मैथ्यूज़ भी बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। अभी लास्ट मैच में भी इन्होंने दो विकेट निकाला था, उससे पहले लगातार इन्होंने उनतीस उनतीस रन की दो पारी खेली थी। सो बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं। एंजेलो मैथ्यूज़ को जरूर अपनी टीम में रखें, बहुत अच्छे ऑलराउंडर है, बैटिंग भी अच्छा करते हैं, बॉलिंग भी अच्छा करते हैं। सो इन्हें आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। मोहम्मद नबी अभी पिछले मैच में सबसे बेस्ट ऑलराउंडर साबित हुए, जहां पे इन्होंने बैटिंग में 25 रन बनाया और बॉलिंग में चार ओवर में सिर्फ 14 रन देकर इन्होंने दो विकेट निकाल दिए। बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। मोहम्मद नबी को भी आप जरूर अपनी टीम में रखें। अभी आप देख सकते हो सिर्फ सैंतीस परसेंट लोगों ने मोहम्मद नबी को अपनी टीम में रखा हुआ है, लेकिन मैं आपको बता दूं मोहम्मद नबी आपके लिए तुरुप का इक्का हो सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। सो इन्हें आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। इनके अलावा सनाका को अपनी टीम में रख लीजिए, सनाका भी बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। अभी आ, हाल के दिनों में भी इनका फॉर्म बहुत ही अच्छा रहा है सनाका का। अभी पिछले मैच में देखा है तो सनाका ने एक विकेट निकाला था, उससे पहले भी कई विकेट निकाल चुके हैं। सो यहाँ से सनाका इंपॉर्टेंट रहेंगे बैटिंग में भी और बॉलिंग में भी, इन्हें आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। सी विक्रमासिंघे को रख लीजिए, अभी लास्ट सेकेंड मैच में ही इन्होंने छप्पन रन बनाने के साथ साथ दो विकेट निकाला, बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। सी विक्रमासिंघे को भी जरूर अपनी टीम में रखिएगा। डी हेमंता तुरुप का इक्का होंगे, सिर्फ अट्ठाईस परसेंट लोगों ने डी हेमंता को अपनी टीम में रखा हुआ है, लेकिन हेमंता बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं। अभी पिछला दो मैच देखा जाए तो पाँच विकेट निकाल चुका। अभी पिछले मैच में इन्होंने दो विकेट निकाला, चार ओवर में सिर्फ सत्रह रन देकर इन्होंने दो विकेट निकाल दिया। उससे पहले वाले मैच में इन्होंने तीन विकेट निकाला था। डी हेमंता नाम भले ही बड़ा नहीं है, लेकिन प्लेयर मुझे लग रहा है ये बहुत बड़ा बनने वाला है, क्योंकि बहुत ही ज़बरदस्त बॉलिंग कर रहे हैं। सो डी हेमंता को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। आइए अब बात करते हैं बॉलिंग के बारे में। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा, यहाँ तक आपने वीडियो को देख लिया है और अभी तक यार आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब से फ्रेंड हमें बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और आपका लाइक और सब्सक्राइब करना ही हमारे मेहनत का फल होता है। सो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए अगर अभी तक नहीं किए हैं तो। और अगर आप इस वीडियो को हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी लाइक करके फॉलो जरूर कर दीजिएगा।
आइए अब बात करते हैं यहाँ से बॉलिंग के बारे में। तो बॉलिंग में आप यहाँ से एन तुसारा को रख लीजिएगा। एन तुसारा इंपॉर्टेंट रहेंगे, डेथ ओवर में बॉलिंग करते हैं और अब तक बॉलिंग बहुत अच्छा रहा है। पिछले चार मैच में सात विकेट निकाल चुके हैं, अभी लास्ट सेकेंड मैच में भी तीन विकेट लेकर आ रहे हैं। सो बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में एन तुसारा को रखिएगा। आइए अब बात कर लेते हैं यहाँ से कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में। तो कैप्टन के लिए देखिए हसरंगा मुझे सबसे बेस्ट चॉइस लग रही है, क्योंकि हसरंगा बहुत ही अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, बहुत ही ज़बरदस्त बॉलिंग कर रहे हैं और प्लस हसरंगा बैटिंग भी अच्छा खासा कर सकते हैं। सो हसरंगा कैप्टन के लिए बेस्ट चॉइस होंगे। और वाइस कैप्टन रीजा हेनरी को बना दीजिए। पिछले चार मैच में तीन हाफ सेंचुरी बना चुके हैं, कंसिस्टेंट बल्लेबाज हैं और जब फॉर्म में होते हैं तो हर मैच में ही बड़ी पारी खेलते हैं। अभी पिछले मैच में सेवेंटी टू रन बनाकर आ रहे हैं। सो रीजा हेनरिक मुझे वाइस कैप्टन के लिए बेस्ट लग रहे हैं और कैप्टन के लिए हसरंगा। बाकी इन दोनों के अलावा अगर आप किसी और को कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं। उसके लिए भी मैं आपको कुछ ऑप्शन बता देता हूँ जिनको आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ट्राई कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ से मोहम्मद नबी को ट्राई कर सकते हैं। अभी पिछले मैच में पच्चीस रन बनाने के साथ साथ इन्होंने दो विकेट भी निकाला हुआ है, बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। सो मोहम्मद नबी को आप कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ट्राई कर सकते हैं। कुशल परेरा बड़ी पारी खेलने के लिए जाने जाते हैं, सो इनको भी आप ट्राई कर सकते हैं। दिनेश चंडीमल हाल के दिनों में बहुत अच्छे फॉर्म में रहे, इन्हें भी आप ट्राई कर सकते हैं। और इनके अलावा यहाँ से एक और प्लेयर है जो बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, एंड्रे फ्लेचर। बैटिंग भी कर रहे हैं और प्लस पिछले दो मैच से लगातार बॉलिंग भी कर रहे हैं और विकेट भी ले रहे हैं। सो ए फ्लेचर भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। सो ये चार प्लेयर भी इस मैच में मुझे इंपॉर्टेंट लग रहे हैं और मुझे लग रहा है ये चारों ही इस मैच में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। सो अगर आप कुछ अलग करना चाहते हैं तो इन चारों में से भी किसी को कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं। बाकी मुझे जो सबसे बेस्ट लगा वो मैंने आपको पहले ही बता दिया, डब्लू हसरंगा और रीजा हेनरिक, ये दोनों मुझे सबसे बेस्ट लग रहे हैं और फिलहाल के लिए यही दोनों हमारी टीम के कैप्टन वाइस कैप्टन रहेंगे और फिलहाल के लिए यही हमारी फाइनल Dream 11 टीम रहेगी। उम्मीद करता हूँ ये टीम आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। इसके साथ ही साथ अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं हुए तो टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाइएगा। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लिंक पे क्लिक करके आप हमारे Telegram channel पे ज्वाइन हो सकते हैं। आ, बाकी मैं आप लोग को एक बार अपना Telegram channel भी दिखा देता हूँ ताकि आप लोग को ज्वाइन होने में कोई प्रॉब्लम ना आए। सो ये आप देख लीजिए, ये हमारा Telegram channel जहाँ पे लगभग चौदह हज़ार सब्सक्राइबर ऑलरेडी हो चुके हैं। Nik mehra prediction नाम से हमारा Telegram channel है। यहाँ पे एकदम फ्री में आप ज्वाइन हो सकते हैं। यहाँ पे ज्वाइन होने से देखिए क्या क्या फ़ायदा हो जाएगा। अभी वीडियो में मैंने जो Dream 11 टीम आपको दिया है, अगर बाई चांस टॉस के बाद उस टीम में अगर मैं कुछ भी चेंजेस करूँगा तो सबसे पहले मैं आप लोग को टेलीग्राम पे ही बताऊँगा। दूसरा फ़ायदा यहाँ पे ये होगा कि टॉस के बाद आपको पता है बहुत सारे अपडेट आते हैं, जैसे टॉस अपडेट हो गया, पिच रिपोर्ट हो गया, प्लेइंग इलेवन अपडेट हो गया, टीम न्यूज़ हो गया। मतलब टॉस के बाद जितने भी अपडेट्स आते हैं सारे अपडेट्स मैं सबसे पहले टेलीग्राम पे ही शेयर करता हूँ। इसके साथ ही साथ मैच ख़त्म होने के बाद जो भी हमारी टीम की परफॉर्मेंस रहती है उसका स्क्रीनशॉट लेकर भी शेयर कर देता हूँ।
जिस मैच का भी मैं वीडियो बनाता हूँ, वीडियो का लिंक भी मैं सबसे पहले टेलीग्राम पे ही शेयर करता हूँ। और और भी बहुत सारी चीज़ें आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा जब आप यहाँ पे ज्वाइन हो जाएंगे तो। बिल्कुल फ्री है, एक रुपया भी नहीं लगेगा। सो आप टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाइएगा, लिंक दिया हुआ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, लिंक पे क्लिक करके आप हमारे टेलीग्राम पे ज्वाइन हो सकते हैं। बाकी लिंक पे क्लिक करने के बाद भी अगर आप टेलीग्राम पे नहीं ज्वाइन हो पा रहे हैं तो कमेंट कीजिएगा, हम आपके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करेंगे और आपको टेलीग्राम पे ज्वाइन होने में हेल्प करेंगे। सो कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। बाकी वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और जिसका कमेंट मुझे सबसे अच्छा लगेगा उसके कमेंट को मैं लाइक भी दूंगा, हार्ट भी दूंगा, पिन भी कर दूंगा। इसके अलावा उसके कमेंट का स्क्रीनशॉट लेकर अपने टेलीग्राम पे भी शेयर कर दूंगा। सो कमेंट आप लोग ज़रूर कर दीजिएगा, आपके कमेंट से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है, बहुत कुछ जानने को मिलता है। बाकी अगर अभी भी कोई डाउट है तो वो भी कमेंट कीजिए, उसका भी रिप्लाई आपको ज़रूर मिल जाएगा। और जाते जाते टेलीग्राम पे ज़रूर ज्वाइन हो जाइएगा, और वीडियो से अगर हेल्प मिला है तो अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए, चाहे व्हाट्सअप ग्रुप हो या फिर फेसबुक ग्रुप हो या फिर इंस्टाग्राम हो या फिर टेलीग्राम हो, जहाँ शेयर करना चाहे वहाँ पे आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं और अपने दोस्तों को इस वीडियो के बारे में बता सकते हैं। सो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।